नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में आप सभी लोग के साथ शेयर करने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि आज 27 मार्च हो चुका है और आज से भारत में रेगुलर इंटरनेशनल फ़्लाइटों की शुरुआत हो रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही ये खबर सामने आई थी कि भारत में रेगुलर इंटरनेशनल फ़्लाइटें चालू होने वाली है, आपको बता दें कि दुनिया भर की एयरलाइंस कंपनियों ने भारत में अपनी फ़्लाइटों को चालू करने की तैयारियां शुरू कर दी है। और अभी की जो बड़ी खबर सामने आ रही है उसमें कई बड़ी एयरलाइंस कंपनियां जैसे कि एमिरात, वर्जिन अटलांटिक, थाई एयरवेज, इसके अलावा अमेरिकन एयरलाइंस, ये सभी बड़ी एयरलाइंस कंपनियां जो हैं वो भारत में अपनी फ़्लाइटों को आज से बढ़ाने जा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले भारत सरकार के द्वारा दुनिया के लगभग 40 देशों के साथ एयर बबल्स के तहत फ़्लाइटों को ऑपरेट किया जा रहा था। अब यहाँ पर एयर बबल्स बंद हो रहा है और इन सभी देशों से अब भारत में रेगुलर फ़्लाइटें चालू हो रही है, यानी कि फ़्लाइटों के ऊपर कोई भी लिमिट नहीं रहेगी और फ़्लाइटें बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के आसानी से ऑपरेट की जाएंगी। रेगुलर इंटरनेशनल फ़्लाइटें चालू होने का सबसे ज़्यादा फ़ायदा यहाँ पर आम आदमी को होने वाला है, क्योंकि अब फ़्लाइट्स के किराए में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर एयरलाइंस कंपनियाँ काफ़ी बड़े लेवल पर अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करने जा रही है, जिसका असर फ़्लाइट्स के किराए पर आसानी से देखा जा सकता है। और आगे आने वाले समय में यदि आप फ़्लाइट से ट्रैवल करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप भी सस्ते दामों पर अब अपनी टिकट की बुकिंग करके ट्रैवल कर सकते हैं। इन सब के अलावा अगली अपडेट यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ से भी जान लेते हैं। आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर फिर दोबारा से वार्निंग देते हुए ये बोला है कि इस समय दुनिया के बहुत सारे देश ऐसे हैं जो कि अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को काफ़ी जल्दी ओपन कर रहे हैं और इसके साथ साथ उनके द्वारा जितने भी रिस्ट्रिक्शन लागू किए गए थे वो सभी रिस्ट्रिक्शन को ये देश हटा रहे हैं। यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी देते हुए ये बोला है कि इस समय डबल कोरोना वायरस का इफेक्ट देखा जा रहा है। आप यहाँ पर एक खबर देख सकते हैं जहाँ पर डब्ल्यू एच ओ फिर दोबारा से दुनिया के सभी देशों को कोरोना वायरस से जुड़े हुए रिस्ट्रिक्शन पालन करने के लिए वार्निंग इशू कर रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, हम यहाँ पर आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ की इस वार्निंग का अब दुनिया के किसी भी देशों के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ रहा है और दुनिया के लगभग सभी देश अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को अब ओपन करना शुरू कर चुके हैं। अगली खबर यहाँ पर डी जी सी ए से सामने आ रही है। एक न्यूज़ के अनुसार यहाँ पर डी जी सी ए के द्वारा इंटरनेशनल फ़्लाइटों की जो अनुमति है वो तकरीबन 3200 की दी गई है, यानी कि एक सप्ताह में भारत में टोटल 3200 के आसपास इंटरनेशनल फ़्लाइटें ऑपरेट हो सकती है।
जी दोस्तों, ये जो लिमिट है ये आज यानी कि रविवार से लागू हो गया है और ये जो लिमिट है ये रेगुलर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को देखकर लाया गया है कि रेगुलर इंटरनेशनल फ़्लाइटें जब चालू हो रही है तो उसके लिए एक लिमिट सेट की गई है कि एक सप्ताह में टोटल 3200 के आसपास फ़्लाइटें ऑपरेट की जा सकती है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और एक और अपडेट के अनुसार इंडिगो एयरलाइंस आज यानी कि 27 मार्च से 20 नई फ़्लाइटों की शुरुआत कर रही है जो कि अलग अलग रूट्स पर ऑपरेट होने वाली है। आपको बता दें कि इनमें से ज़्यादातर फ़्लाइटें डोमेस्टिक रहने वाली है, जिसमें इंडिगो एयरलाइंस ऐसे रूट्स पर भी अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करने जा रही है जहां पर इंडिगो एयरलाइंस इससे पहले या तो अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट नहीं करती थी या फिर ऑपरेट करते भी थी तो काफ़ी कम फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही थी। इन रूट्स में जो डेस्टिनेशन शामिल है उनमें है प्रयागराज, लखनऊ, पुणे, बेंगलुरु, इसके अलावा विशाखापट्टनम, हुबली, जम्मू, वाराणसी, तिरुप तिरुपति और तिरुचिरापल्ली। सो ये सारे नए लोकेशंस हैं जहां पर इंडिगो एयरलाइंस के द्वारा नई फ़्लाइटों की शुरुआत की जा रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक और ख़बर की जानकारी ले लेते हैं जो कि स्पाइस जेट से सामने रही है। यहाँ पर स्पाइस जेट ने जानकारी शेयर करी है कि वो अब दिल्ली से जैसलमेर के लिए जो फ़्लाइट ऑपरेट हो रही थी अब उस फ़्लाइट को यहाँ पर बंद करने जा रही है। ये डिसीजन यहाँ पर स्पाइस जेट ने 26 मार्च से लिया है। 26 मार्च से लेकर अक्टूबर महीने तक स्पाइस जेट अपनी इन फ़्लाइटों को बंद रखेगी। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। ऐसी और खबरों को रेगुलर बेसिस पर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।